जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों आज के इस वीडियो हम राजस्थान बीएसटीसी भर्ती परीक्षा 2022 के लिए राजस्थान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करेंगे जो आपके बीएसटीसी भर्ती परीक्षा 2022 के नए पैटर्न पर आधारित हैं। अगर दोस्तों आप भी BSTC 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हैं जो बीएसटीसी के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाली मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी क्वेश्चनों को जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, महाराणा राज सिंह का शासनकाल था। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, महाराणा राज सिंह का जो शासनकाल है वो सोलह सौ बावन ईस्वी से लेकर 1680 ईस्वी तक रहा था। और महाराणा राज सिंह है जो मेवाड़ के एक प्रसिद्ध शासक थे। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है, आठ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, कृषि है जो आठ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार था। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, किस जिले में प्राकृतिक गैस का वाणिज्यिक उत्पादन हो रहा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, राजस्थान के जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस का वाणिज्यिक उत्पादन हो रहा है। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, जागृति ज्योत पत्रिका किस अकादमी द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, जागृति ज्योत पत्रिका है जो राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी के द्वारा प्रकाशित की जाती है। और राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी है जो बीकानेर जिले में स्थित है, जिसकी स्थापना साल उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। किसकी? राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी, जिसके द्वारा जागृति ज्योत पत्रिका को प्रकाशित किया जाता है। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से विभाग मुख्य सचिव के अधीन होते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, सामान्य प्रशासन का विभाग है जो मुख्य सचिव के अधीन होते हैं। नेक्स्ट अगला छठा क्वेश्चन है, ऊपरमाल कौन से भूभाग को कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, भैंसरोडगढ़ व बिजोलिया के बीच का जो भूभाग है जिसको ऊपरमाल भूभाग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट अगला सातवां क्वेश्चन है, किस जिले का सालासर बालाजी मेला विख्यात है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, चूरू जिले का सालासर बालाजी का मेला है जो एक विख्यात मेला है। अगला आठवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सूचना के अधिकार को प्राप्त करने के आंदोलन का प्रेरणा कौन है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, श्रीमती अरुणा राय हैं जो राजस्थान में सूचना के अधिकार को प्राप्त करने के आनंद आंदोलन की प्रेरणा हैं। कौन है? श्रीमती अरुणा राय।
नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन है, उनतीस दिसंबर 2012 से शिक्षा के क्षेत्र में पहला विज्ञान केंद्र कहाँ शुरू हुआ? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, उनतीस दिसंबर 2012 से शिक्षा के क्षेत्र में राजस्थान में पहला विज्ञान केंद्र है वो जयपुर में शुरू हुआ था। नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में केंद्रीय सरकार द्वारा परिचालित कारखाना है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी राजस्थान में केंद्रीय सरकार के द्वारा परिचालित कारखाना है वो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड है, जो उदयपुर जिले में स्थित हैं, जो केंद्र सरकार के द्वारा परिचालित एक कारखाना है। कौन सा? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, जो उदयपुर में स्थित है। नेक्स्ट अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, दूसरा जलियांवाला बाग कांड से संबंधित स्थल निमोचना किस जिले में स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, दूसरा जलियांवाला बाग कांड से संबंधित स्थल निमोचना है वो राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। अगला बारहवां क्वेश्चन है, बिजोलिया ठिकाने के संस्थापक कौन हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, अशोक परमार है जो बिजोलिया ठिकाने के संस्थापक हैं। नेक्स्ट अगला तेरहवां क्वेश्चन है, बारडोली की नटराज शिव मूर्ति किस शैली में बनी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, बारडोली की जो नटराज शिव मूर्ति है वो प्रतिहार शैली में बनी हुई एक मूर्ति है। और ये बारडोली की नटराज शिव मूर्ति है जो साल उन्नीस सौ अंठानवे में चोरी होकर इंग्लैंड पहुंच गई थी, जिसे हाल ही में भारत सरकार ने इसे वापस इंडिया लाया गया है। नेक्स्ट अगला चौदह क्वेश्चन है, राजस्थान तकनीकी शिक्षा विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान तकनीकी शिक्षा विभाग की जो स्थापना है वो साल उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। नेक्स्ट अगला पंद्रहवां क्वेश्चन है, रूपयान संस्थान बोरुंदा कहाँ पर स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, रूपायन संस्थान बोरुंदा है वो जोधपुर जिले में स्थित हैं, जिसकी स्थापना साल 1960 में कोमल कोठारी जी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट अगला सोलह क्वेश्चन है, भारतीय वन जीव संरक्षण अधिनियम राजस्थान में कब लागू हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, एक सितंबर 1973 को भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम राजस्थान में लागू हुआ था, जबकि भारत में ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है वो साल 1972 में लागू हुआ था और राजस्थान में 1 सितंबर 1973 को ये लागू हुआ था। अगला सत्रहवां क्वेश्चन है, राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना है वो जयपुर में साल उन्नीस सौ छियासी में की गई थी।
नेक्स्ट अगला अठारहवां क्वेश्चन है, मीठे शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, मीठे शाह की दरगाह है जो गागरोन झालावाड़ जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है उन्नीसवां, राष्ट्रीय विवेकानंद केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, खेतड़ी झुंझुनू में राष्ट्रीय विवेकानंद को केंद्र को स्थापित किया गया है, जिसका उद्घाटन है जो 31 मार्च 2019 को किया गया था। किसका? राष्ट्रीय विवेकानंद केंद्र को, जो कहाँ पर स्थापित किया गया? खेतड़ी झुंझुनू में। अगला नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन है, बायोफ्यूल नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, बायोफ्यूल नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य है वो राजस्थान राज्य है, जिन्होंने जैव ईंधन नियम 2019 के तहत इसे लागू किया गया था। किसे? बायोफ्यूल नीति को। अगला नेक्स्ट बीस इक्कीसवां क्वेश्चन है, जयपुर से लगभग पिचासी किलोमीटर दूरी पर कौन सी सभ्यता स्थित स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, जयपुर से लगभग पिचासी किलोमीटर दूरी पर बैराट सभ्यता स्थल स्थित है। अगला क्वेश्चन बाईसवां है, वह किला जिसे ना तो अंग्रेज जीत सके और ना ही मुस्लिम, वह कौन सा किला है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, भरतपुर का किला है, जिसको ना तो अंग्रेज जीत पाए ना ही मुस्लिम शासक जीत पाए थे। अगला क्वेश्चन तेईसवां है, जापान के सहयोग से अरावली वृक्षारोपण परियोजना राज्य के 10 जिलों में उन्नीस सौ बानवे को शुरू होकर कब समाप्त हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, जापान के सहयोग से अरावली के क्षेत्र में वृक्षारोपण परियोजना है वो 10 जिलों में शुरू की थी, जो साल दो हजार दो साल 2000 में समाप्त हुई थी। और शुरू कब हुई थी? साल उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुई थी और वर्ष 2000 में ये परियोजना खत्म हुई थी। कौन सी परियोजना? अरावली वृक्षारोपण परियोजना, जो राजस्थान के 10 जिलों में जापान के सहयोग से शुरू की गई थी। अगला नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन है, किसके काल में जयपुर के मिर्जा राजा जय सिंह मुगल साम्राज्य के विस्तार एवं स्थायित्व के लिए योगदान देते रहे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, शाहजहां के काल में जयपुर के मिर्जा राजा जय सिंह मुगल साम्राज्य के विस्तार एवं स्थायित्व के योगदान देते रहे। जबकि जयपुर के मिर्जा राजा जय सिंह के अलावा जोधपुर के राजा जसवंत सिंह, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह और बीकानेर के महाराजा करण सिंह भी मुगल साम्राज्य के विस्तार एवं स्थायित्व के योगदान देते रहे थे। और किसके शासनकाल में? शाहजहां के शासनकाल में।
अगला नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन है, पूर्वी मैदान भाग का ढाल सामान्यतः किस ओर है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, पूर्वी मैदान का भाग का ढाल है वो पूर्व से पश्चिम से पूर्व की ओर है। तो दोस्तों ये थे राजस्थान के 25 कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपकी बीएसटीसी भर्ती परीक्षा के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे। उम्मीद करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गएंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।